हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हम लोग एक क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका पाइथन का स्ट्रिंग चैप्टर से दिया गया है और इस क्वेश्चन में देखिए एक स्ट्रिंग दिया गया है, ठीक है, एस नाम से, और एक स्ट्रिंग है जो कि खाली है और यहाँ पे हम लोग को आउटपुट बताना है, मतलब कि ये जो खाली स्ट्रिंग था इसमें जब ये जो प्रेजेंट स्ट्रिंग है ये लूप होने के बाद में ये टी में क्या आएगा, मतलब ये जो टी नाम का स्ट्रिंग है इसमें क्या क्या कैरेक्टर आएगा। उसके लिए देखिए यहाँ पे कुछ आ, क्या दिया गया है, आपका कंडीशन दिया गया है। कंडीशन से पहले हम लोग ये किस प्रकार से लूप होगा वो समझते हैं। देखिए लूप जो होगा वो हमारा स्टार्ट होगा जीरो से, क्योंकि यहाँ पे रेंज का पहला वैल्यू जो है आपका जीरो दिया गया है। फिर आएगा लेंथ, तो लेंथ यहाँ पे हमको 14 मिलेगा। देखिए नंबर ऑफ कैरेक्टर काउंट करेंगे तो वो आपका 14 है, तो 14 मिलेगा तो 14 को तो छोड़ देगा, रेंज है ना ये वाला, वो कहाँ तक जाएगा, वो आपका 13 तक ही जाएगा। कहाँ तक जाएगा, वो आपका 13 तक जाएगा। दूसरा चीज और एक तो इसमें क्या दिया गया है, ये जो टू दिया गया है, ये टू का मतलब क्या होता है, स्टेप, मतलब वो एक एक घर छोड़ के वो जाएगा, एक एक घर छोड़ के जाएगा, मतलब पहले जीरो वाला वैल्यू आएगा, फिर टू आएगा, आई का वैल्यू जो है फिर टू आएगा, उसके बाद फिर फोर आएगा, उसके बाद में फिर सिक्स आएगा, उसके बाद में फिर आपका एट आएगा, उसके बाद में फिर आपका ट्वेल्व आएगा, उसके ट्वेल्व बोलता हूँ टेन आएगा, उसके बाद में फिर ट्वेल्व आएगा, इस प्रकार से जाएगा। अब जब ये लूप होगा तो यहाँ पे कुछ कंडीशन दिया हुआ। पहला कंडीशन, अगर स्ट्रिंग का जो वैल्यू है वो स्पेस होता है, मतलब कि अगर उसको स्पेस मिलता है। पहला कंडीशन क्या है, अगर स्पेस मिलता है, दैट मीन्स खाली जगह मिलता है। दूसरा कंडीशन में क्या बोला गया है, अगर लोअर कैरेक्टर मिलता है, अगर लोअर कैरेक्टर मिलता है। तीसरा कंडीशन में क्या बोला गया है, अगर अपर कंडीशन मिलता है, अपर कैरेक्टर मिलता है, ठीक है। और फिर चौथा वाला जो कंडीशन, अगर ये तीनों कंडीशन नहीं होता है तो फिर आपका फॉल्स वाला जो कंडीशन है उसमें क्या होगा, उसमें इस प्रकार से कैरेक्टर को भरा जाएगा, ठीक है, S I plus one plus इतना करके इसका ऑर्डर और ऑर्डर के बाद में कैरेक्टर, ठीक है। तो पहले तो ये तीनों कंडीशन देखिए क्या मैच हो रहा नहीं हो रहा, उसके बाद में एल्स वाला हम लोग देखेंगे, ठीक है। सबसे पहला बात है कि ये जो लूप स्टार्ट होगा, पहले आई का वैल्यू कितना होगा, सबसे पहले आई का वैल्यू कितना होगा, यहाँ पे मैं लिखता हूँ फर्स्ट टाइम जब लूप होगा तो आई का वैल्यू कितना होगा, जीरो होगा। अब जीरो होगा तो यहाँ पे क्या बोला गया है, स्पेस अगर मिलता है, देखिए सबसे पहले एस और आई जीरो, जीरो मतलब पहला कैरेक्टर, पहला कैरेक्टर मिला इसको, तो पहला कैरेक्टर क्या मिल रहा है, पहला कैरेक्टर कैपिटल लेटर मिल रहा है, मतलब कि थर्ड कंडीशन मैच हो रहा है। अब थर्ड कंडीशन अगर मैच हो रहा है तो यहाँ पे क्या होगा, टी में क्या हो जाएगा, आई प्लस वन हो जाएगा। आई प्लस वन मतलब कितना होगा, आई प्लस वन मतलब कि ये वन वाला। तो इस प्रकार से कौन सा कैरेक्टर लेगा, कौन सा कैरेक्टर फिलअप करेगा, ई करेगा। और ई को यहाँ पे स्मॉल में है, मगर यहाँ पे देखिए एक फंक्शन यूज किया गया है इज अपर, तो यहाँ पे कैपिटल ई आएगा। बात समझिए, कि जब फ़र्स्ट कैरेक्टर जो इसको मिलेगा, जब लूप मतलब पूरा कंडीशन चेक होगा तो हम लोगों को W मिल रहा है। W जो है वो कैपिटल लेटर है। तो यहाँ से कौन सा कंडीशन में ऐसा पूछा गया है कि ये कैपिटल लेटर है कि नहीं, वो है थर्ड कंडीशन। तो थर्ड कंडीशन ये सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो थर्ड कंडीशन में क्या बोला है कि टी के अंदर में क्या भरेगा वो, आई प्लस मतलब एस जो है, एस आई प्लस वन मतलब ज़ीरो प्लस वन, क्योंकि अभी आई का वैल्यू कितना है, ज़ीरो है, ज़ीरो प्लस वन वन हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम कौन सा कैरेक्टर लेंगे, ठीक W के बाद वाला कैरेक्टर लेंगे, ठीक है, ये वाला वन। और यहाँ पे स्मॉल लेटर में ई है, मगर यहाँ पे फ़ंक्शन यूज़ किया गया है is अपर, वो उसको क्या कर देगा, कैपिटल कर देगा। तो इस प्रकार से पहला जो कैरेक्टर आएगा टी स्ट्रिंग में वो आपका ई आएगा। उसके बाद में फिर दो स्टेप छोड़ के हम लोग को वैल्यू मिलेगा। दो स्टेप छोड़ के क्या है, स्पेस है, तो यहाँ that means ये पहला वाला कंडीशन आएगा। पहला वाला कंडीशन में क्या भर जाएगा, भरेगा टी में, यहाँ पे बोला कि टी प्लस इक्वल टू क्या आना चाहिए, ये आ जाएगा आपका एट द रेट, मतलब यहाँ पे क्या भर देंगे हम लोग, एट द रेट भर देंगे। उसके बाद फिर क्या होगा, फिर दो स्टेप छोड़ के जाएगा, दो स्टेप छोड़ के जाएगा तो फिर क्या मिल रहा है, फिर उसको कैपिटल लेटर मिल रहा है। अब कैपिटल लेटर में क्या बोला गया कि एक स्टेप मतलब वन प्लस कर दीजिए ई, और ई जो है ये क्या होगा, कैपिटल लेटर में आएगा, क्योंकि जब भी कैपिटल लेटर मिलेगा तो उसके लिए यहाँ पे कंडीशन दिया है ना कि एस एस का आई प्लस वन, उसका इंडेक्स क्या होगा, आई प्लस वन, ठीक है, मतलब एक स्टेप आगे हम लोग को ले लेना होगा वैल्यू जो रहेगा उसको कैपिटल लेटर में। उसके बाद फिर ये दो स्टेप छोड़ के मेरे को वैल्यू मिलेगा, दो स्टेप छोड़ के सिक्स, मतलब स्पेस, स्पेस मिल रहा मतलब फिर से यहाँ पे क्या आ जाएगा, एट द रेट आ जाएगा। उसके बाद फिर से दो लेटर छोड़ के अब मेरे को मिल रहा है, अब मेरे को क्या मिल रहा है, एन मिल रहा है। एन क्या है, स्मॉल लेटर, स्मॉल लेटर है मतलब कौन सा कंडीशन, ये सेकंड वाला कंडीशन मैच होगा। और यहाँ एक स्टेप पीछे जाना पड़ेगा, मतलब जो स्टेप में है उस स्टेप से पीछे जाना पड़ेगा, मतलब I minus one, that means ये आठ है तो हमको कहाँ जाना पड़ेगा, सात वाला वैल्यू में जाना पड़ेगा। सात वाला वैल्यू क्या है, आई है। लेकिन यहाँ पे भी देखिए कौन सा फ़ंक्शन यूज किया, लोअर, यहाँ आई कैपिटल में है मगर ये लोअर फ़ंक्शन उसको क्या कर देगा, वो उसको स्मॉल कर देगा। इस प्रकार से यहाँ पे क्या आ जाएगा, स्मॉल आई आ जाएगा। उसके बाद में फिर दो स्टेप छोड़ के फिर क्या मिला, स्मॉल लेटर, मतलब फिर से एक स्टेप पीछे जाना पड़ेगा हम लोग को। और यहाँ पे क्या मिल रहा है, डी मिल रहा है, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, डी। अब ये पहले से ही लोअर में है, इसको लोअर भी करेंगे तो हमको लोअर ही मिलेगा। उसके बाद फिर दो स्टेप छोड़ के हमको क्या मिल रहा है, देखिए अपर केस मिल रहा है, यहाँ पे हमको एन मिल रहा है, ठीक है। तो इस जब हमको कैपिटल लेटर मिल रहा है तो क्या करना पड़ेगा, एक स्टेप आगे वाला वैल्यू लेंगे, एक स्टेप आगे वाला वैल्यू क्या है, एस है, और एस जो है कैपिटल में, यहाँ देखिए अगर वो कैपिटल लेटर है तो उसका जो वैल्यू होगा वो जो भी हो उसको कैपिटलाइज कर दे रहा है, यहाँ पे आपका अपर यूज करके उसको क्या कर दे रहा है, कैपिटल लेटर में उसको यहाँ पे चेंज कर दे रहा है फ़ंक्शन। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, एस आ जाएगा। तो इस प्रकार से जो आउटपुट मिलेगा हम लोग को वो क्या मिलेगा, E at the rate E फिर एट द रेट फिर I D S, ठीक है। यहाँ पे देखिए और भी कुछ भी चीज चेंज हो सकता था, ठीक है। तो आपको उसी प्रकार से अगर आप इंडेक्स बना के अगर आप इसको देखेंगे कंडीशन के अकॉर्डिंग तो आपका आउटपुट आपको बिना कंपाइल के ही मिल जाएगा। ठीक है, अगर ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप लोगों को समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।